Audio Jungle.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel electrical Gyan. आज के हम वीडियो में बात करेंगे friends power and control diagram of DOL starter. बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो फ्रेंड्स, ये इंटरव्यू में बहुत पूछा जाता है और बहुत लोग बहुत जगह हम इसमें डाउट आता है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आज आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो हम सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड पावर डायग्राम की। तो डियर DOL starter का जो पावर डायग्राम होता है उसमें क्या होता है, उसमें हम लेते हैं तीन फेस लेते हैं, आर वाई बी, है ना। किसी भी मोटर को चलाना है तो उसके लिए DOL starter यूज़ करते हैं, तो हम DOL starter का पावर डायग्राम देते हैं। तो इसमें थ्री फेस हो गया और यहाँ पे थ्री फेस के बाद होता है friend <clears throat> MCB, three phase के बाद आता है एमसीबी, ठीक है। थ्री फेस के बाद एमसीबी, एमसीबी के बाद आता है हमारा कॉन्टैक्टर, जिसको हम ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर भी बोलते हैं। ये हो गया कॉन्टैक्टर। कॉन्टैक्टर के बाद रहता है overload relay, thermal overload relay, और थर्मल ओवरलोड रिले के बाद हम मोटर में थ्री फेज सप्लाई देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया फ्रेंड हमारा, ये एमसीबी हो गया, miniature circuit breaker. Three phase लिए उसको सबसे पहले एमसीबी में आया हुआ है, एमसीबी के बाद वो आता है हमारा कॉन्टैक्टर में, कॉन्टैक्टर जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर रहता है उसमें देते हैं हम <clears throat> supply. उसके बाद आता है ये OLR, thermal overload relay, thermal overload relay. उसके बाद ये मोटर में जाता है, मोटर में हम कनेक्शन करते हैं। तो ये हो गया सिंपल सा पावर डायग्राम। ये बहुत सिंपल है फ्रेंड्स। सबसे पहले आर वाई बी तीन फेस लेते हैं, वो एम सी बी में आता है। एम सी बी के बाद उसका एम सी बी के इनकमिंग में आने के बाद उसके आउटगोइंग से हम लेते हैं और आउटगोइंग से ले जाकर के वन में देते हैं कॉन्टैक्टर में, कॉन्टैक्टर से फिर उसका आउटगोइंग जो है वो रिले में, रिले के से फिर वो मोटर में जाता है। ये हो गया पावर डायग्राम। अब देखते हैं फ्रेंड कंट्रोल डायग्राम। तो कंट्रोल डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये थोड़ा क्योंकि बहुत लोग को इसमें कन्फ्यूज़न आता है। तो कंट्रोल डायग्राम में बेसिकली करना क्या रहता है फ्रेंड, कंट्रोल डायग्राम में हमको रहता है हमारा <clears throat> जो कॉन्टैक्टर है उसको हमको पिकअप कराना रहता है, उसमें हमको फेस और न्यूट्रल देना रहता है, जिससे वो मैग्नेटाइज होके वो कॉन्टैक्टर पिकअप करे, उसको होल्ड करके रखे, है ना। तो जो कॉन्टैक्टर के कॉइल में हमको अनइंटरप्टेड पावर देना रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कंट्रोल में, कंट्रोल में हमारा फेस फेस देते हैं DOL starter कंट्रोल में हम फेस देते हैं। फेस के बाद एमसीबी एमसीबी लगाते हैं, प्रोटेक्शन के लिए लगा रहता है एमसीबी। एमसीबी के बाद ये जाता है <clears throat> हमारा रिले में फ्रेंड। रिले के कौन से पॉइंट में ये 95, 96 और 97, 98 करके उसमें पॉइंट रहता है रिले में। तो ये 95, 96 एनसी रहता है तो एनसी लेते हैं। और ये जो 95 और 98 से लेके हम ये जो रहता है कनेक्शन वो ट्रिप का इंडिकेशन के लिए रहता है रिले में, ठीक है फ्रेंड्स। तो 95, 96 होने के बाद ये किसमें आता है, स्टॉप को स्टॉप कॉन्टैक्ट में आता है, स्टॉप स्टॉप कॉन्टैक्ट में आता है जो बेसिकली एनसी रहता है। स्टॉप के होने के बाद ये किसमें आता है, स्टार्ट में आता है। और स्टार्ट क्या रहता है, एनओ रहता है, ठीक है फ्रेंड। ये 95, 96 से होते हुए स्टॉप कॉन्टैक्ट में आता है जो, इसके बाद जो ग्रीन कलर का रहता है जो एनसी रहता है, उसके बाद ये स्टार्ट में आता है जो हमेशा एनओ रहता है। इसको पुश करने से हम एनसी होता है। एनसी एनओ का मीनिंग पता ही होगा, नॉर्मली ओपन नॉर्मली क्लोज, ठीक है। इसके बाद ये सीधा जाके जाता है कॉन्टैक्ट में, कॉन्टैक्टर में, जिसका ए वन ए टू रहता है। तो इसमें फेस मिल गया और इसका न्यूट्रल हम कहीं से भी दे सकते हैं। न्यूट्रल देते हैं तो सर्किट कंप्लीट हो जाता है। इसमें फेस पहुंचता है, ये <clears throat> एनसी होता है, मैग्नेटाइज होता है और ये कॉन्टैक्ट को क्या है होल्ड करके रखता है। और हमारा जो सप्लाई है वो इसी कॉन्टैक्टर्स के जो एनओ रहते हैं उसमें से हम थ्री फेज दिए रहते हैं, वो जो सप्लाई पहुंचता है तो एनसी होता है, फिर उसका जो आउटपुट है वो मोटर में जाता है। थोड़ा ध्यान से समझिएगा फ्रेंड्स, थोड़ा बहुत लोगों को इसमें कन्फ्यूज़न आता है, लेकिन होता क्या है इसमें इंटरव्यू में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इसके बारे में कि अगर हम कंट्रोल को ऐसे सप्लाई देते हैं जैसे ये फेस आ गया, ये एमसीबी ऑन किए, फिर ये एनसी हो गया, फिर स्टा स्टॉप में आ रहा है, ये भी एनसी है, तो ये फेस का सप्लाई यहाँ तक आ रहा है। उसके बाद फिर ये स्टार्ट को एक बार ऐसे पुश किए तो जो एनओ है वो एनसी बन गया, फिर कॉन्टैक्टर में होल्ड या हो गया और मोटर चलने लगा। यहाँ तक तो समझ में आ रहा है, बहुत क्लियर है। लेकिन इस यहाँ पे कन्फ्यूज़न ये आता है, कन्फ्यूज़न यहाँ पे आता है कि इसको एक बार हम ऐसा दबाए तो ये एनसी हो गया, इसमें हमको सप्लाई मिल रहा है, ये ऑन हो गया कॉन्टैक्टर, तो ठीक है यहाँ तक। लेकिन हम इसको छोड़ेंगे तो ये फिर एनओ हो जाएगा, तो यहाँ से फिर सप्लाई कट हो जाएगा, कॉन्टैक्टर में सप्लाई जाएगा ही नहीं।
तो इसमें हम ऐसा क्या करें कि इसमें कंटिन्यूस हमको सप्लाई मिले और ये होल्ड करके रखे कॉन्टैक्टर को। तो इसके लिए हम जो यूज़ करते हैं वो बोलते हैं holding point बोलते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं जो मेथड, उसको holding point बोलते हैं। हम क्या करते हैं, स्टार्ट के इस पॉइंट से, स्टार्ट के ऊपर वाले पॉइंट से यहाँ से और नीचे से ले जाके हम एक holding point लेते हैं, जो एनओ रहता है, इसको बोलते हैं होल्डिंग। तो वो कैसा होल्डिंग होता है तो मैं आपको समझा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि होल्डिंग के बारे में बहुत पूछा जाता है इंटरव्यू में। होल्डिंग क्या होता है, add on add on auxiliary block एक आता है हमारे इलेक्ट्रिकल डिवाइस में, जो है एड ऑन ऑक्सिलरी ब्लॉक आता है, उसको हम क्या करते हैं, जो ये मेन कॉन्टेक्टर है उसके हम पैरेलल में लगा देते हैं। पैरेलल मतलब इसे साथ में ऐसे लगा दिए, और इसमें आप एक ब्लॉक लगा सकते हो, दो ब्लॉक लगा सकते हो। एन ओ एन सी करके रहता है पॉइंट, जैसे इसमें एन ओ है, एक एन ओ है, एक एन सी है, है ना। तो हम या इसके एन ओ को यूज़ करेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें अपने डायग्राम में, यहाँ से जो ये holding point दिख रहा है ना, इसको यहाँ से हम इसको केबल को यहाँ से ला के इसमें दे, यहाँ पे देंगे, इस एनओ में देंगे। जो एनओ दिख रहा है ये यहाँ पे आ रहा था, ये ये जो है आपका है ना, जो ये मैं यहाँ पे बनाया हूँ ना बगल में, वो ये सिंबल है, ये जो है आपका यहाँ पे इसका दिए रहते हैं हम एनओ में, यहाँ से इसको लाल उठा के लाते हैं और इसमें एनओ में दिए रहते हैं, और फिर इसको यहाँ से फिर इसको निकाल के फिर इसके कॉइल में दिए रहते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा फ्रेंड, जो यहाँ पे मैं holding point बनाया हूँ, ये जो ये सिंबल बनाया हूँ ये इसी का है। इसको एड ऑन ऑक्सिलरी ब्लॉक बोला जाता है, जो हम कॉन्टेक्टर के पैरेलल में लगा देते हैं ताकि होल्डिंग बना रहे। तो अब क्या होता है, ये जो है इसके साथ जुड़ा रहता है और ये जब कॉन्टेक्टर होल्ड होता है तो उसके साथ ये भी होल्ड होता है, है ना। तो जब ये एनसी होगा तो ये भी एनसी होगा, तो, तो जो ये जब ये होल्ड होता है तो एनओ एनसी हो जाएगा और एनसी एनओ हो जाएगा, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में एनओ है, लेकिन ये जब होल्ड होगा एड ऑन ब्लॉक तो ये जो एनओ है वो एनसी हो जाएगा और एनसी है जो वो एनओ हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा फ्रेंड, अगर समझ नहीं आ रहा होगा तो रिवर्स करके एक बार और देख लीजिएगा, क्योंकि और बार बार प्रैक्टिस करोगे तो ये चीज़ समझ आएगी, क्योंकि बहुत कन्फ्यूज़न होता है इसमें। तो ये जो मैं add on auxiliary add on auxiliary block बोल रहा हूँ, ये यही वाला सिंबल है। और इसमें क्या बोल, मैं जैसे मैं इसमें सिंबल में बताया हूँ, ये जैसे दिखाया हूँ यहाँ पे, तो यहाँ से इसको ला के यहाँ से इसका एक वो, वो केबल ला के इसमें जोड़े रहते हैं और इसके यहाँ आउटपुट से फिर इसको दिए रहते हैं मेन कॉन्टेक्टर के ए वन को। तो होता क्या है, जैसे ही हम ऑन किए, अभी तो एनसी है, जैसे ही हम ऑन किए इसमें सप्लाई गया तो ये एनसी हुआ, तो इसके साथ साथ ये भी एनसी हो गया। अभी तक ये एनओ था तो इधर से हमको सप्लाई नहीं मिल रहा था, और जैसे ही हम इसको छोड़े, स्टार्ट पुश वाले बटन को जैसे ही हम छोड़े, लेकिन ये अब एनसी हो गया तो यहाँ से इसका सप्लाई एनसी होके यहाँ डायरेक्ट इसको कंटिन्यूस मिलते रहेगा और ये कॉन्टेक्ट जो है वो इसको होल्ड करके रखेगा, मतलब इसमें डायरेक्ट सप्लाई मिलते रहेगा कंटिन्यूसली। इसी को बोलते हैं holding point. जो एडन ऑक्सिलरी ब्लॉक हम यूज़ करते हैं, यहाँ अगर मैं इसको पुश किया और छोड़ दिया तो यहाँ पे सप्लाई नहीं जाएगा, लेकिन एडन ब्लॉक लगाया हूँ जैसे यहाँ पे दर्श दिखाया हूँ मैं इसी को, तो यहाँ से मैं इसको उठा के एनओ में लिया और इसके यहाँ से एनओ में लिया और इसके नीचे से निकाल के इसको ले जाके इसमें दे दिया कॉयल में। तो इस तरीके से हम जैसे ही मैं इसको छोड़ूंगा यहाँ पे ये, ठीक है, जैसे ही मैं छोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा, इसमें सप्लाई जाना बंद हो जाएगा, जो एनसी है वो एन हो जाएगा स्टार्ट का। लेकिन holding point क्या करता है, इसमें कंटिन्यूस सप्लाई देने का काम करता है। यहाँ से जैसे ही इसके साथ पैरेलल में लगा रहता है तो ये एनसी होगा तो ये कॉन्टेक्टर भी एनसी होगा। तो एक बार इसको पुश किया, इसमें सप्लाई गया तो इसके साथ ये एनओ था वो भी एनसी हो गया, लेकिन इसको छोड़ा तो इसमें सप्लाई जाना बंद हो गया, लेकिन ये जो एनओ है वो एनसी हो गया तो उसका सप्लाई जो है यहाँ से ऐसे होके एनसी होके डायरेक्ट कॉन्टेक्ट को मिलता रहेगा और ये पिकअप रहेगा और हमारा जो है पूरा सप्लाई जो है हमारा मोटर तक पहुंचेगा। और जो ये मेन कॉन्टेक्टर होता है उसमें भी क्या होता है, मेन कॉन्टेक्टर है जैसे उसके कॉइल में सप्लाई गया, इसमें ये एनओ एनओ रहते हैं, है ना, इसके कॉइल में सप्लाई दे दिया हम ए वन ए टू, यहाँ पे न्यूट्रल दे दिए, यहाँ पे फेस दे दिए, और यहीं से R Y B three phase लिए रहते हैं जो मोटर के लिए जाया रहता है, समझ रहे हो। और जैसे ही इसमें सप्लाई गया, जो यहाँ पे उन अंदर में कॉन्टेक्टर रहते हैं वो मैग्नेटाइज होकर पिकअप किया, होल्ड किया, जो एनओ है वो एनसी हो जाता है, है ना, नॉर्मली क्लोज हो जाता है, और जो सप्लाई यहाँ से फिर यहाँ मोटर तक हमारा पहुँचने लगता है। तो ये holding point को बहुत पूछा जाता है, इसको ध्यान से आप देखिएगा, अगर समझ नहीं आता तो बार बार इस वीडियो को देखिए, आप खुद प्रैक्टिस कीजिए। और add on add on auxiliary block के बारे में आप गूगल में सर्च करके देख भी सकते हैं वो क्या होता है, उसको लगाते हैं और उसी से हम holding point देते हैं फ्रेंड। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching my videos friend, thank you so much.